हाय फ्रेंड्स, आप लोग का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल prima classes में। तो फ्रेंड्स, यह मैथ की सेवन्थ क्लास है और ratio and proportional का part 3 है। इसके पिछले वीडियो में हम लोगों ने पार्ट 1 पार्ट 2 कर चुके हैं। तो फ्रेंड्स चलिए अब इस क्लास को हम लोग स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज का पहला प्रश्न क्या है। तो आज का पहला प्रश्न, एक त्रिभुज की भुजाएं जो हैं वह seven ratio nine ratio twelve के अनुपात में है। मतलब कि ये मान लीजिए ये त्रिभुज है आप लोग का और ये सेवन नाइन और ट्वेल्व के ratio में है। उसके बाद क्या बोला है कि सबसे बड़ी और सबसे छोटी भुजाओं के बीच का अंतर 15 सेंटीमीटर है। मतलब देखिए सबसे बड़ी भुजा कौन सा है, ये 12 है और सबसे छोटी भुजा 7 है। इनके बीच मतलब 7 और 12 जो दिया 7 और 12, इनके बीच का अंतर कितना है, 5 है। तो इसमें क्या बताया, ये 15 सेंटीमीटर है, मतलब 5 की वैल्यू कितना दिया हुआ है, 15 सेंटीमीटर। तो 1 की वैल्यू क्या हो जाएगा, 3 हो जाएगा। कैसे हो जाएगा, जब हम लोग 15 में 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, 3 आएगा। उसके बाद क्या बोला, सबसे, सबसे बड़ी भुजा की लंबाई कितनी होगी। देखिए सबसे बड़ी भुजा 12 है। देखिए जब एक की वैल्यू 3 है, 1 की वैल्यू 3 है, तो 12 की वैल्यू क्या हो जाएगा, 12 इंटू थ्री कर देंगे हम लोग, तो हम लोग को पता हो जाएगा कितना आएगा, 36 सेंटीमीटर, जो कि आप लोग का ऑप्शन ए सही है। अगला प्रश्न है, दो थैले एक्स वाई में गेंदों की संख्या टू ratio थ्री के अनुपात है। मतलब मान लीजिए ये एक्स और ये वाई है और इनमें गेंदों की संख्या क्या है, टू ए और थ्री ए के ratio में है। तो वाई थैले से 5 गेंदें निकाल कर एक्स थैले में डाल दिया जाता है। मतलब कि यहाँ पे हम लोग कर लेते हैं एक्स वाई बराबर, मतलब कि ये जो एक्स की वैल्यू क्या है टू ए, इसमें 5 गेंदें ऐड कर दिया जाता है। किसमें से, ये जो थ्री ए है इसमें से निकाल कर। अब दोनों थैलों में गेंदों की संख्या बराबर हो जाती है। जब इतना कर दिया जाता है तो गेंदों की संख्या क्या होता है, बराबर हो जाता है। देखिए बराबर हो गया। तो बताइए प्रत्येक थैलों में गेंदों की संख्या क्या होगा। तो करेंगे क्या हम लोग, हम लोग करेंगे क्या, हम लोग देखिए इसका इधर मल्टीप्लाई, इसका इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा ये टू ए प्लस फाइव बराबर थ्री ए माइनस फाइव। अब इसको सॉल्व करेंगे हम लोग तो कितना है, देखिए इधर ले जाएंगे तो ऐड हो जाएगा, इधर ले आएंगे तो माइनस हो जाएगा। मतलब ए बराबर टेन, मतलब ए की वैल्यू क्या आ गया, ए का वैल्यू टेन आ गया। तो पूछा क्या है कि प्रत्येक थैलों में गेंदों की संख्या क्या होगा। यहाँ पे देखिए आप लोग, ये क्या है टू ए प्लस फाइव अब बट्टे थ्री ए माइनस फाइव। यहाँ पे देखिए ए की वैल्यू टेन है, अगर यहाँ पे हम लोग ए बराबर दस रख देंगे तो हम लोग को पता हो जाएगा। चलिए रखते हैं, two into ten plus five करेंगे तो हम लोग का कितना निकल कर आएगा, ट्वेंटी फाइव। वो ऐसे ही यहाँ पे जब हम लोग रखेंगे तो यहाँ पे रखेंगे तो कितना आएगा, three into ten minus five करेंगे तो कितना होगा, माइनस फाइव बराबर ट्वेंटी फाइव। तो हम लोग को पता हो गया कि प्रत्येक थैले में गेंदों की संख्या कितना होना चाहिए, ट्वेंटी फाइव होना चाहिए।
अगला प्रश्न है, पंद्रह सदस्य के एक परिवार में प्रत्येक को चावल की समान मात्रा में आवश्यकता होती है। किसी विशेष दिन परिवार के कुछ सदस्यों के अनुपस्थित होने के कारण उनकी चावल की खपत में फाइव Ratio थ्री के अनुपात में कमी की गई। तो क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे देखिए आप लोग, मान लीजिए ए Ratio बी है, तो ये जो फाइव, ये फाइव Ratio और थ्री के Ratio में है। देखिए ये पाँच यूनिट कब होता है, जब सदस्य पंद्रह सदस्य होते हैं। जब पंद्रह सदस्य हैं तब कितना यूनिट खर्च होता है चावल, पाँच यूनिट। देखिए जब पंद्रह सदस्य रहते हैं तो पाँच यूनिट चावल खर्च होता है, तो एक यूनिट चावल का कितना होगा, एक यूनिट जो है एक यूनिट तीन के बराबर है, तो ये जब तीन के बराबर है तो ये भी तो तीन के बराबर होगा, तो कितना मतलब कि नाइन सदस्य थे तब तीन यूनिट खर्च होता है। पूछा क्या कि दिन में प्रत्येक अनुपस्थित अनुपस्थित सदस्यों की संख्या क्या थी, तो देखिए पहले कितने सदस्य पंद्रह थे, अब कितने हैं नाइन है, तो कितने अनुपस्थित हुए, अनुपस्थित सिक्स सदस्य हो गए अनुपस्थित, तो मतलब हम लोग का आंसर निकल कर आ गया सिक्स। कितने सदस्य अनुपस्थित हैं, सिक्स सदस्य अनुपस्थित हैं। अगला प्रश्न, दो सौ साठ रुपये को abc में इस प्रकार बांटा गया। चलिए यहाँ पे देखिए, A plus B plus C बराबर कितना है, दो सौ साठ रुपये। ए के पास बी से तीस रुपये अधिक हैं, मतलब ए माइनस बी बराबर तीस। उसके बाद सी के पास ए से बीस रुपये अधिक है, मतलब कि सी माइनस ए बराबर बीस। अच्छा, इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, तो देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी बराबर ए माइनस तीस, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी बराबर ए प्लस बीस। अब ये जो आया इसका वैल्यू अगर हम लोग यहाँ पे रख दें तो हम लोग को पता हो जाएगा। चलिए देखिए रखते हैं, ए प्लस बी का वैल्यू क्या है, ए माइनस तीस प्लस सी का वैल्यू क्या है, A plus B, A plus बीस, तो कितना बराबर कितना है, दो सौ साठ। देखिए एक दो तीन, मतलब थ्री ए, और इसमें से हम लोग घटाएंगे तो कितना होगा, माइनस दस बराबर दो सौ साठ। तो थ्री ए बराबर क्या हो जाएगा, ए इधर आएगा तो प्लस हो जाएगा, तो दो सौ कितना हो जाएगा, सत्तर। तो ए बरा ए बराबर क्या हो जाएगा, दो सौ सत्तर बट्टे थ्री, इसको जब हम लोग काटेंगे तो कितना आएगा, नब्बे। मतलब ए बराबर कितना आया, ए बराबर नब्बे आया। उसके बाद पूछा क्या है, उसके बाद पूछा है तो बताइए बी के पास कितनी धनराशि है, बी के पास मतलब ये वाला धनराशि पूछा है। तो हम लोग क्या करेंगे, देखिए बी बराबर ए की वैल्यू क्या है, नब्बे, तो नब्बे माइनस तीस करेंगे तो बी बराबर कितना हो गया, साठ। तो हम लोग का आंसर आ गया, ये जो ऑप्शन सी है यह सही है।
चलिए अगला प्रश्न हम लोग करते हैं। देखिए एक कुत्ते और एक खरगोश के पीछा करता है, जितने समय में कुत्ता छः छलांग लगाता है उतने में खरगोश सेवन छलांग लगाता है। मतलब कि जो डॉग है और जो रैबिट है इसका जो सिक्स छलांग और इसका सेवन छलांग के बराबर है। कुत्ते के फाइव छलांग की लंबाई और खरगोश के सिक्स छलांग की लंबाई बराबर है, मतलब कि इसका जो फाइव छलांग है और इसका जो सिक्स छलांग है इसके बराबर है। तो बताइए खरगोश की चाल का अनुपात, कुत्ता था खरगोश के चाल का अनुपात पूछा है, तो इसमें हम लोग करेंगे क्या, इसमें हम लोग बस त्रियक मल्टीप्लाई कर देंगे। करेंगे तो क्या होगा, सिक्स में सिक्स का मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, थर्टी सिक्स Ratio. जब फाइव का सेवन में मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, थर्टी फाइव। तो हम लोग को पता हो गया जो आप लोग का ऑप्शन ए है यह सही है। अगला प्रश्न देखिए क्या, तीन संख्याओं का ratio थ्री सिक्स एट है, मतलब कि माना संख्या क्या है, माना संख्या जो है आप लोग का वो है थ्री एक्स सिक्स एक्स और एट एक्स। यदि उनका गुणनफल आपका नौ हज़ार दो सौ सोलह है, मतलब कि ये जो three x into six x into eight x है वो किसके बराबर है, नौ हज़ार दो सौ सोलह के। तो संख्याओं का योग बताइए। चलिए जब इसका हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, एक सौ चौवालीस एक्स का क्यूब बराबर नौ हज़ार दो सौ सोलह। तो एक्स क्यूब बराबर क्या हो जाएगा, नौ हज़ार दो सौ सोलह बट्टे एक सौ चौवालीस। और इससे जब हम लोग डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, सिक्सटी फोर। तो एक्स क्यूब बराबर क्या हो गया, सिक्सटी फोर। तो एक्स क्यूब बराबर इसको हम लोग लिख सकते हैं फोर का क्यूब, क्यूब से क्यूब कट गया तो एक्स बराबर फोर आ गया हम लोग का। पूछा क्या, तीनों संख्याओं का योग क्या होगा, मतलब देखिए ये जो एक्स का वैल्यू क्या है, एक्स का वैल्यू आप लोग का ये देखिए x का वैल्यू आप लोग का फोर है, तो यहाँ पे अगर हम लोग x का वैल्यू पुट कर देंगे तो हम लोग को तीनों को संख्याएं पता हो जाएगा। चलिए करते हैं। देखिए थ्री एक्स है, तो इसमें हम लोग अगर थ्री इंटू फोर है एक्स का मान तो कितना आएगा, ट्वेल्व आएगा। वैसे ही सिक्स एक्स तो कर देंगे सिक्स इंटू फोर तो कितना होगा, ट्वेंटी फोर। फिर एट एक्स है तो इसमें एट इंटू फोर करेंगे तो कितना आएगा, थर्टी टू। अब इसको हम लोग ऐड कर देंगे तो हम लोग को पता आ जाएगा संख्या क्या। चलिए ऐड करते हैं, क्या होगा, एट, और इसको जब ऐड करेंगे तो क्या आएगा, सिक्स, मतलब वो संख्याएं का योग क्या होगा, सिक्सटी एट होगा। तो आप लोग का ऑप्शन जो डी है यह सही हो गया। अगला प्रश्न देखिए क्या है, दो संख्याएं Ratio कितना है, फाइव इलेवन के अनुपात में है, यदि उनका H C F twenty four है तो इन संख्याओं का योग बताइए। देखिए जो Ratio जो दिया हुआ है ये फाइव Ratio इलेवन, अगर इसमें हम लोग एच सी एफ से गुणा कर दें जो ये दिया ट्वेंटी फोर, तो हम लोग को संख्याएं पता हो जाएंगी। तो चलिए हम लोग करेंगे क्या, देखिए पहली संख्या, तो हम लोग का ये पहली संख्या क्या हो जाएगा, पहली संख्या हो जाएगा ये जो फाइव है, इसमें अगर हम लोग ट्वेंटी फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हम लोग को पता होगा। ट्वेंटी फोर से अगर फाइव में मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, एक सौ बीस आएगा। वैसे ही हम लोग जब दूसरी संख्या निकालेंगे जब दूसरी संख्या निकालेंगे तो क्या करेंगे, इलेवन इंटू ट्वेंटी फोर करेंगे, तो कितना आएगा हम लोग अगर इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो दो सौ चौंसठ। अब बोला क्या है, इन संख्याओं का योग क्या होगा, मतलब ये जो 120 प्लस दो सौ चौंसठ कर देंगे तो हम लोग को पता हो जाएगा। अच्छा इसको ऐड करेंगे तो कितना आएगा, ऐड करने पर हम लोग का आएगा तीन सौ चौरासी, जो कि आप लोग का ऑप्शन जो बी है यह सही है। अगला प्रश्न देखिए क्या बोला, कोई धनराशि ए बी सी के बीच का ratio क्या है, फाइव सिक्स नाइन के अनुपात में है। तो देखिए जो ये ए बी सी है इनका ratio क्या दिया हुआ है, फाइव सिक्स नाइन। अच्छा ये ratio हो गया, तो इनका अनुपाती योग भी तो होगा। इनका अनुपाती योग अगर हम लोग करें, अनुपाती योग, योग करेंगे तो क्या आएगा, इसको ऐड करेंगे हम लोग कितना आ जाएगा, देखिए सिक्स में जब फाइव को जोड़ेंगे तो इलेवन, इलेवन में जब नाइन को जोड़ेंगे तो कितना आएगा ट्वेंटी। तो हम लोग का अनुपाती योग पता होगा ट्वेंटी, लेकिन पूछा क्या है, अनुपात में विभाजित की गई तो यदि एक को चार सौ पचास रुपये मिले तो कुल धनराशि। देखिए हम लोग को टोटल जो, जो टोटल राशि है वो x है, क्योंकि पता तो है नहीं, तो x का कितना, x इंटू फाइव कितना है, a का क्या है, a five है, और कितना अनुपाती हो गया बीस, और कितना मिलता है उसको चार सौ पचास रुपये। तो देखिए इसको फाइव को जब इससे काटेंगे हम लोग कितना आएगा नाइन, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, तो ये नब्बे हो गया। तो x बराबर क्या हो जाएगा बीस इंटू नब्बे, तो x बराबर क्या हो जाएगा, जब इसमें मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग तो कितना आएगा अट्ठारह सौ, मतलब टोटल धनराशि कितना है अट्ठारह सौ रुपये, जो कि आप लोग का ऑप्शन जो बी है यह सही हो गया।
तो फ्रेंड्स आज की क्लास यहीं पे समाप्त होता है। Ratio and Proportion की जो चैप्टर था वह आज समाप्त हो गया। अगली वीडियो में हम लोग एलसीएम एंड एचसीएफ करेंगे। तो जो बच्चे हमारे चैनल पर नए हैं और हमारे वीडियो को देख रहे हैं वो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर ले, ताकि हमारे अगली वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वह आप लोगों के पास पहुँचता रहे। तो फ्रेंड्स तब तक के लिए thank you, मिलते हैं अगली वीडियो में।